हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल preparationadda के अंदर। तो इस वीडियो में देखने वाले हैं कि how to make NOT gate from NAND gate, AND gate from NAND gate, OR gate from NAND gate. तो आपको क्या करना है, नॉट गेट बनाना है with the help of NAND gate. जब आप नॉट गेट फॉर्म करोगे NAND gate की सहायता से, तो आपको सिर्फ और सिर्फ NAND gate का ही इस्तेमाल करना है AND gate, OR gate और नॉट गेट बनाने के लिए। तो देखते हैं क्या होने वाला है इस वीडियो के अंदर। तो किस तरह से आप नॉट गेट बनाओगे NAND gate की हेल्प से, तो देखते हैं। देखिए बहुत ही मज़ेदार है। आपको एक बार सभी गेट की जो आपके पास यहाँ पर यूज़ होने वाले हैं उनकी ट्रुथ टेबल बता देता हूँ। ट्रुथ टेबल देखिए, अगर आपके पास OR gate है तो OR gate का सिंबल ये होता है। यहाँ पर दो बाइनरी इनपुट ए बी होते हैं और एक आउटपुट आपको यहाँ से मिलता है y is equal to A plus B की फॉर्म में। इसके ट्रुथ टेबल में इतना होता है, अगर आपके पास यहाँ पर इनपुट ए और बी है और आउटपुट वाई है तो किस तरह का से लिया जाता है, ज़ीरो ज़ीरो देते हैं तो आपको ज़ीरो मिलती है, zero plus zero zero, zero one दोगे zero plus one one, and one zero दोगे तब वन प्लस ज़ीरो तब भी वन मिलने वाला है आपको, और लास्ट में वन प्लस वन दोगे वन वन तब भी आपको वन मिलेगा। ठीक है, तो ये आपके पास जो आई है ट्रुथ टेबल वो आई है OR gate की। इसी तरह से आपके पास नॉट गेट की ट्रुथ टेबल होती है। इसका सिंबल होता है ये ट्रायंगल बना हुआ होता है और ट्रायंगल पे यहाँ आपको एक सर्कल बना हुआ होता है। तो ये नॉट गेट की पहचान है। अगर आपने इनपुट ए दिया है तो आपके पास जो आउटपुट मिलने वाला है वो ए का निगेशन मिलने वाला है। निगेशन का मतलब होता है, बार का मतलब होता है कि उल्टा। ठीक है, तो यहाँ पर आप बना दीजिएगा। अगर आपके पास इनपुट ये है तो वाई जो होगा आपके पास आउटपुट वो कैसे निकल कर आएगा, इनपुट में आप ज़ीरो दोगे तो आउटपुट आपको इसका उल्टा मिलेगा वन, और वन दोगे तो ज़ीरो मिलेगा। तो इस तरह से आपको आउटपुट मिलने वाला है नॉट गेट के अंदर। तो बेसिक गेट की आप देख रहे हो टेबल्स, तो OR gate हो गया, नॉट गेट हो गया। अब AND gate की बात कर लेते हैं। AND gate में होता क्या है आपके पास, ये इसका सिंबल होता है AND gate का। यहाँ पर दो बाइनरी इनपुट है ए एंड बी, और जो आउटपुट मिलने वाला आपके पास वाई, वो इन दोनों का dot product A dot B. ठीक है, तो डॉट कर देते हैं आप इसका। और इसके ट्रुथ टेबल में होता क्या है आपके पास, अगर आप यहाँ पर ए दिखा रहे हैं, यहाँ पर बाई बी दिखा रहे हैं, तो यहाँ पर वाई जो होगा वो ए डॉट बी होगा, मतलब इनका मल्टीप्लिकेशन। तो आप पहले ज़ीरो ज़ीरो दोगे तो ज़ीरो इंटू ज़ीरो ज़ीरो मिलेगा, वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो मिलेगा, ज़ीरो इंटू वन तब भी ज़ीरो मिलेगा। तो वन वन ही है जिस पर आपको आउटपुट मिलने वाली है वन। ठीक है, तो ये आपके पास बेसिक ट्रुथ टेबल है OR gate की, नॉट गेट की और AND gate की। इनके सिंबल भी ध्यान रखिएगा। देखिएगा AND gate के अंदर यहाँ पर सर्कल बना हुआ नहीं होता, लेकिन नॉट गेट के अंदर, not gate sorry NAND gate बताते हैं आपको, N A N D, ये NAND gate के अंदर आपको यहाँ पर सर्कल मिलता है। सर्कल का मतलब क्या होता है, जो AND gate का, जो AND gate का आउटपुट है उसके आगे नोट लगा देना, निगेशन लगा देना, तो NAND के अंदर ये आएगा, ठीक है। तो हम देख लेते हैं NAND gate की भी ट्रुथ टेबल जल्दी से, क्योंकि ये सब के सब आपके लिए इस्तेमाल होने वाले। तो NAND gate की ट्रुथ टेबल होगी क्या, अगर आपके पास दो बाइनरी इनपुट ए और बी हैं तो आपके पास जो आउटपुट मिलने वाला है वो ए डॉट बी का बार मिलने वाला। तो देखो इसकी वजह से जो आएगा वो आएगा ए डॉट बी, जो बार आया है वो आया निगेशन इस सर्कल की वजह से, क्योंकि ये NAND gate है जो not gate plus AND gate से मिलकर बना हुआ होता है, इसको यूनिवर्सल गेट भी बोलते हैं। तो आपके पास AND gate तो ये रहा और इतना छोटा जो सिंबल है ये है not gate का। तो जो AND gate का आउटपुट निकल कर आएगा ये not gate उसको उल्टा कर देगा, तो NAND के अंदर ये होने वाला। तो हमें क्या देखना है, हमें ये देखना है NAND gate की हेल्प से आपको OR gate, NOT gate और AND gate कैसे बनाए जाते हैं। तो इन तीनों गेटों को बनाएंगे NAND gate की हेल्प से, ठीक है। तो देख लेते हैं पहला वाला, आपके पास फर्स्ट जो है वो है आपके पास not gate. तो लिख देते हैं यहाँ पर not gate by the help of NAND gate. देखिएगा आपको क्या करना, NAND gate लेना और आपको इसके थ्रू not gate बना देना। तो इसमें होता क्या है, आपके पास NAND gate ये रहा, जब NAND gate के आप दोनों ही इनपुट एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर देते हो, इस कंडीशन में जो आपके पास आउटपुट मिलने वाला है उस आउटपुट को देखते हैं क्या होने वाला। आपके पास ए इनपुट ये था, बी इनपुट ये था, तो आउटपुट देख लेते हैं यहाँ पर। तो आउटपुट कैसे निकालोगे, ए बी और आउटपुट आपके पास क्या है, वाई है। तो देख लेते हैं आउटपुट किस तरह से निकल कर आने वाली है। देखिए आपने यहाँ दिखा देते हैं बी जो है वो ए के बराबर है, क्योंकि बी जो है वो ए से कनेक्ट है, तो बी ए के बराबर है। आपने ए को ज़ीरो दिया तो ऑब्वियसली बी को भी ज़ीरो दोगे, जब ए ज़ीरो है तो ए से कनेक्टेड है बी, तो बी भी ज़ीरो रहेगा। अब देखिए ये आपके पास क्या है, ये आपके पास है AND gate, तो यहाँ पर निकल कर आएगा डॉट ए डॉट बी, मतलब ज़ीरो इंटू ज़ीरो क्या हो जाएगा, ज़ीरो। लेकिन निगेशन जो है इसका उल्टा कर देगा, जो आउटपुट निकल कर आया ज़ीरो उसका कर देगा वन, ठीक है। अगर आप यहाँ पर वन वन दोगे, वन वन का मतलब क्या, आपने ए को वन दे दिया तो ऑब्वियसली बी के पास भी बन जाएगा। तो वन इंटू वन कितना हो गया, यहाँ पर देखो वन इंटू वन हो गया वन, लेकिन ये निगेशन जो है सर्कल इसका उल्टा कर देगा, मतलब ज़ीरो। अब देखिएगा आपने ये NAND gate लिया, कौन सा गेट है आपके पास, ये NAND gate. तो ये NAND gate का ये वाला कॉन्फ़िगरेशन आपको आउटपुट कैसा दे रहा है, जब इनपुट आपका ज़ीरो है, ज़ीरो ज़ीरो है तो आपको वन मिला, और वन वन है तो मतलब ज़ीरो मिला, यस पे नो मिला, नो पर यस मिला। तो ये एक तरह का नोट गेट का, नोट गेट का ट्रुथ टेबल है, या फिर यूँ कहे कि नोट गेट की आउटपुट होती है। नोट गेट के आउटपुट में आपको वन देते हो तो ज़ीरो मिलता, ज़ीरो देते हो तो वन मिलता। तो हमसे ये कह रहा है कि भाई NAND gate की हेल्प से नोट गेट बनाओ। तो आप इस गेट को, इस पूरे गेट को आप नोट गेट भी बोलते हो, ये नोट गेट है। I hope आपको समझ में आ गया होगा क्यों नोट गेट है, क्योंकि आउटपुट जो आया है वो नोट गेट वाला आया, इसलिए इसको नोट गेट कहा। जब ज़ीरो ज़ीरो दिया मतलब ज़ीरो दिया तो वन मिला, वो वन दिया तो ज़ीरो मिला। तो आपका नोट गेट के अंदर यही तो होता है, ज़ीरो देते हो तो वन मिलता है, वन देते हो तो ज़ीरो मिलता है। ठीक है, एक तो आपका गेट कंप्लीट हो चुका है, मतलब आपने नोट गेट बना लिया। ठीक है, अब जब भी आपसे नोट गेट पूछा जाएगा तो या तो आप ये दिखाओगे या फिर आप ये दिखाओगे, ये आपके पास नोट गेट है, तो या तो ये दिखाओगे या फिर ये दिखाओगे। ये NAND gate की हेल्प से है और ये ओरिजिनली नोट गेट है। ठीक है, तो आपने दोनों गेट समझ लिए, दोनों कॉन्फ़िगरेशन समझ लिए। अब आपको क्या करना है, नोट गेट तो आपने बना लिया, अब आपको AND gate बनाना है। क्या बनानी है आपको, AND gate. AND gate बनानी है by the help of NAND gate, NAND gate की हेल्प से। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप NAND gate बना लीजिएगा। तो ये आपके पास NAND gate है, जहां पर आपने दो बाइनरी इनपुट ए और बी दिए हैं। यहां पर आपको आउटपुट मिलने वाला है। इस आउटपुट को मान लेते हैं वाई डैश कहा है आपने। अब ये आउटपुट जो है इसके आगे आप लगा दीजिएगा नोट गेट। अब हम नोट गेट तो नहीं लगाएंगे, लेकिन NAND gate ने जो नोट गेट फॉर्म किया था वो लगा देंगे। तो लगा दीजिए, ये लग गया ये नोट गेट। ठीक है, तो ये नोट गेट तो है पूरा का पूरा, NAND gate ये रहा, ये नोट गेट रहा। बस यहाँ पर देख लेते हैं क्या मिलने वाला अब आपको आउटपुट में। तो आउटपुट यहाँ आपका y आएगा। अगर y आउटपुट AND gate के आउटपुट की तरह आता है तो ये पूरा कॉन्फ़िगरेशन आपका AND gate कहलाएगा। इसके ट्रुथ टेबल देख लेते हैं, आपके पास कौन कौन से इनपुट है। तो आपके पास एक तो इनपुट है ए, अगला इनपुट है बी। तो पहला आउटपुट मिलेगा आपको वाई डैश और फाइनल आउटपुट मिलेगा आपको वाई। तो देखिए जब आपने ए पर भी ज़ीरो दिया है, बी पर भी ज़ीरो दिया, इन दोनों पर ज़ीरो है, तो अंदर मल्टीप्लिकेशन होगी ज़ीरो इंटू ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो का जो उल्टा मिलेगा, ये आपके पास उल्टा मतलब निगेशन है, इसका उल्टा है, नोट है, तो ज़ीरो का उल्टा हो जाएगा वन। ठीक है, तो यहाँ तक आपके पास वन आया और ये पूरा का पूरा नोट गेट है, तो वन का उल्टा क्या हो जाएगा, ज़ीरो। देखो ज़ीरो देने पर आपको ज़ीरो मिला, इस बार आप वन और ज़ीरो दीजिएगा तो ए पर है वन, बी पर है ज़ीरो, अंदर मल्टीप्लीकेशन में हो जाएगा ज़ीरो, ज़ीरो का जैसे ही उल्टा करोगे मिलेगा आपको वन, यहाँ तक वन मिला। अब वन का ये पूरा का पूरा उल्टा कर देगा फिर से ज़ीरो। सिमिलर पैटर्न है, अगर यहाँ ज़ीरो वन दोगे तो यहाँ वन मिलेगा और यहाँ फिर से ज़ीरो। अब आपने वन वन दिया है तो जैसे ही वन वन दोगे तो वन इंटू वन वन, उसका उल्टा कर देगा ज़ीरो, तो यहाँ पर ज़ीरो आया। ये पूरा नोट गेट है तो ज़ीरो का उल्टा क्या कर देगा ये वन। अब देखिएगा जो आपके पास ये टेबल निकल कर आई है, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो पर क्या मिला आपको ज़ीरो, वन ज़ीरो पर क्या मिला आपको ज़ीरो, ज़ीरो वन पे क्या मिला आपको ज़ीरो, और वन वन पे क्या मिला आपको वन। तो ये टेबल ऐसी ही है ट्रुथ टेबल जिस तरह से नोट गेट की होती है, शुरुआत में समझाया था मैंने आपको, तो नोट गेट की तरह सिमिलर है। इसलिए इस पूरे कॉन्फ़िगरेशन को अब आगे आप ये कहोगे कि ये क्या है, नोट गेट है, इतना बड़ा, इसके अंदर NAND GATE इस्तेमाल हो रहा है, तो NAND GATE की हेल्प से आपने नोट गेट बना लिया। ये था हमारा मेन टॉपिक। अब लास्ट आता है OR gate. तो आप OR gate किस तरह से बनाओगे NAND GATE का इस्तेमाल करके, तो उसको भी देख लेते हैं। वो भी बहुत ज़्यादा सिंपल है, उसके अंदर कुछ नहीं करना, आपको करना क्या होगा ये देख लीजिएगा। तो सबसे पहले आप कॉन्फ़िगरेशन ड्रॉ कीजिएगा। आपने कॉन्फ़िगरेशन ड्रॉ की है, दो नोट गेट बनाइएगा NAND GATE वाले, तो आपने एक तो ये बना दिया और एक आपने ये बना दिया। एक इनपुट ये है ए, एक इनपुट है बी। यहाँ पर ये जो दो आउटपुट मिले हैं आपको, चूंकि आपका ये नोट गेट है तो ये आउटपुट होगा ए बार और ये आउटपुट होगा बी का बार। अब इन दोनों बारों को आपने as a input, as a input NAND gate को दे दिए, ठीक है। यहाँ पर जो आपको मिलेगा वाई मिलेगा आउटपुट। तो इसके ट्रुथ टेबल बना लेते हैं। आपने ए इनपुट दिया, बी इनपुट दिया, आपको ए बार मिला, बी बार मिला, वाई जो होगा फाइनली, अब देखो वाई क्या होगा, इन दोनों का product A bar product B bar के साथ और उस पूरे का भी बार, ठीक है, उस पूरे का भी क्या होगा, बार होगा। तो देखिएगा सबसे पहले आपने ए पर जीरो दिया तो ये पूरा का पूरा क्या है, नोट गेट है, तो यहाँ पर आपको वन निकाल कर देगा, तो यहाँ पर आपके पास आ गया वन। आपने बी पर भी जीरो दिया तो ऑब्वियसली ये नोट गेट है, तो यहाँ पर भी वन आ गया आपके पास। अब ये आपके पास क्या NAND GATE है, तो पहले अंदर तो मल्टीप्लिकेशन होगी इन दोनों की, जो आपके ये आउटपुट आए, तो आउटपुट कैसा है, वन इंटू वन, तो वन इंटू वन क्या होता है, वन होता है, लेकिन निगेशन लगा हुआ तो वन का उल्टा क्या हो जाएगा, जीरो।
ज़ीरो ज़ीरो दिया, ज़ीरो मिला। अब आपने एक ए को तो वन दिया है, बी को आपने ज़ीरो दिया, तो ए को आपने वन दिया तो वन का उल्टा क्या हो जाएगा? ज़ीरो, क्योंकि नॉट गेट है ये, और ज़ीरो का उल्टा क्या हो जाएगा? वन। तो आपका बी बार आ जाएगा वन, ये आ जाएगा ज़ीरो। एक ज़ीरो है और एक वन है, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो इंटू वन कितना हो जाएगा? ज़ीरो, लेकिन उसका उल्टा क्या हो जाएगा? वन। सिमिलर पैटर्न है, ज़ीरो वन दोगे तो देखो ए पर आपने ज़ीरो दिया तो ए बार कितना हो जाएगा? वन हो जाएगा। बी पर वन दिया तो बी बार कितना हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। अब ये दोनों एज ए इनपुट हैं इसके लिए, तो वन इंटू ज़ीरो कितना हो जाएगा? ज़ीरो, लेकिन उसका उल्टा क्या हो जाएगा? वन। सिमिलर आप वन वन दोगे जब, तो वन वन पे क्या हो जाएगा? देखो ए पर आपने वन दिया तो ए बार हो जाएगा आपका ज़ीरो, बी पर आपने वन दिया तो बी बार कितना हो जाएगा आपका? ज़ीरो। अब ये ज़ीरो ज़ीरो जो है एज ए इनपुट जाएंगे NAND gate के अंदर, तो यहाँ पर ज़ीरो इंटू ज़ीरो क्या हो जाएगा? ज़ीरो, लेकिन उसका उल्टा क्या हो जाएगा? वन। अब देखिएगा जब आपने ज़ीरो ज़ीरो दिया तो ज़ीरो मिला, कोई एक इनपुट वन था तो आपको वन मिला, कोई एक इनपुट वन था वन मिला, जब दोनों इनपुट वन है तो वन मिलेगा। तो यही तो आपकी OR gate की टेबल होती है। तो आपने NAND gate का इस्तेमाल करके OR gate बना लिया। अब आने वाले टाइम में आप जो बोलोगे इस पूरे को बोलोगे OR gate, ये आपके पास अब OR gate है। इतना बड़ा कॉन्फ़िगरेशन ये आपके पास OR gate है। अगर आपने ये अच्छे से प्रैक्टिस कर लिए तो जो बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम्स होती है आप उनको बहुत जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करोगे। एक तो आपको इसमें ये याद रखना है कि यह आपके पास जो होता कॉन्फ़िगरेशन ये नॉट गेट का होता, किसका होता है? नॉट गेट का, आंखें बंद करके, ठीक है। आपको मैंने नॉट गेट का और एंड, AND gate का भी इसके अंदर बहुत ज़्यादा सिंपल था, अगर आपको याद हो मैंने अभी जो बनाकर दिखाया था इससे पहले, AND gate का भी सिंपल था, भले ही OR gate का थोड़ा बड़ा है, लेकिन प्रैक्टिस करोगे तो इसका इस्तेमाल होना शुरू हो जाएगा आपसे। आप इसको बहुत अच्छे से इम्प्लीमेंट करके दिखा सकते हो और मज़ा आएगा आपको। I hope आपको ये छो-, छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।